ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा डिमांडिंग था, जहां पे आप सभी डिमांड कर रहे थे कि 10 ऐसे रिकॉर्ड्स के बारे में बात करो जो pro kabaddi लीग में बना है एंड उसे तोड़ पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। एंड जब हम रिकॉर्ड्स की बात करते हैं तो प्रदीप नरवाल का वो आठ रेड पॉइंट्स का जो रेड था वो याद आता है, लेकिन मैं आपको बता दूं ये एक रेडर ने पहले ही अचीव कर लिया है। आठ रेड पॉइंट्स एक रेड में उसने स्कोर किया था। आखिर ये कब हुआ इसके बारे में हम बात करेंगे वीडियो के आगे में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं top ten unbreakable PKL records. And मैं आपको अभी बता दूं pro kabaddi लीग में बहुत सारे रिकॉर्ड्स बने हैं एंड मैंने सिर्फ Top 10 को शॉर्टलिस्ट किया है एंड रैंक वाइज आपको बताऊंगा। एंड अगर आपको इस पे और ज़्यादा एक्सटेंडेड वर्जन चाहिए तो इसका पार्ट टू भी बना दूंगा, अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो फटाफट शुरुआत करते हैं नंबर दस के साथ। तो पहला रिकॉर्ड आता है most super tens in a debut season. Debut season में सबसे ज्यादा सुपर टेन रिकॉर्ड नरेंद्र कंडोला के पास है। नरेंद्र कंडोला ने अपना डेब्यू pro kabaddi में सीजन नाइन में किया था तमिल थलाइवास से एंड अपने डेब्यू सीजन में पंद्रह सुपर टेन इन्होंने स्कोर किया एंड उसी सीजन में इन्होंने 243 रेड पॉइंट्स भी स्कोर किया था, जो डेब्यू सीजन में सबसे ज्यादा रेड पॉइंट स्कोर करने का रिकॉर्ड इनके पास है। लेकिन हम बात कर रहे हैं सुपर टेन की, तो ये रिकॉर्ड बहुत ही ज़्यादा यूनिक है एंड इसे तोड़ पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। अगर आप मान लो आप डेब्यू कर रहे हो एंड आपको रिकॉर्ड तोड़ने के लिए 16 सुपर टेन एंड एक टीम मिनिमम 22 मैचेस खेलती है, तो 22 मैचेस में आपको खेलने का मौका मिलेगा या नहीं ये भी गारंटी नहीं है। तो ये रिकॉर्ड आप कह सकते हो कि आने वाले काफी सीजन्स तक मेंटेन रहने वाला है। नाइन्थ रैंक की बात करते हैं तो अगला रिकॉर्ड है fastest to score 1000 raid points in Pro Kabaddi League. सबसे तेज 1000 रेड पॉइंट्स टच करने वाले कौन सा खिलाड़ी है तो वो है नवीन कुमार। नवीन कुमार को 90 मैचेस लगे 1000 रेड पॉइंट्स तक पहुंचने के लिए एंड आप कह सकते हो कि fastest raider to touch 1000 raid points in PKL वो है नवीन कुमार। एंड आप इसे ब्रेक डाउन करोगे एवरेज में तो 11 का एवरेज नवीन कुमार को लगा 1000 रेड पॉइंट्स तक पहुंचने के लिए। तो ये भी एक काफ़ी यूनिक रिकॉर्ड है एंड इसे तोड़ पाना बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है। आपको 89 मैचेस में 1000 रेड पॉइंट्स तक पहुंचना होगा। अब 1000 रेड पॉइंट्स तक पहुंचना ही काफ़ी डिफिकल्ट होता है एक kabaddi प्लेयर को pro kabaddi में एंड आपको फास्टेस्ट टच करना है तो ये भी एक अलग चैलेंज होगा। तो ये रिकॉर्ड भी तोड़ पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा प्लेयर्स के लिए। आठवें रिकॉर्ड की बात करते हैं। आठवां रिकॉर्ड है most raid points in a debut match. अपने पहले pro kabaddi मैच में सबसे ज्यादा रेड पॉइंट स्कोर करने का रिकॉर्ड है सूरज देसाई के पास। सूरज देसाई ने अपने पहले डेब्यू मैच में स्कोर किया था 18 रेड पॉइंट्स एंड ये दबंग दिल्ली के अगेंस्ट हुआ था pro kabaddi सीजन सेवन में। सूरज देसाई आपको नहीं पता है तो सिद्धार्थ देसाई के भाई है एंड ये पहले रिकॉर्ड सूरज देसाई के तोड़ने से पहले सिद्धार्थ देसाई के पास था। सीजन 6 में सिद्धार्थ देसाई ने डेब्यू किया था एंड अपने पहले मुकाबले में 15 रेड पॉइंट स्कोर किया। तो अपने भाई का रिकॉर्ड ही इन्होंने तोड़ा एंड सीजन सात से लेके अभी दस तक ये रिकॉर्ड नहीं टूटा है। अभी भी सबसे ज्यादा रेड पॉइंट्स अपने डेब्यू मैच में किसी खिलाड़ी ने स्कोर किया है तो वो है सूरज देसाई, 18 रेड पॉइंट्स। एंड ये रिकॉर्ड तोड़ने के लिए आपको 19 या फिर उससे ज्यादा रेड पॉइंट स्कोर करना होगा एंड ये बहुत ही ज्यादा मुश्किल है रिकॉर्ड तोड़ना। सातवें रिकॉर्ड की बात करते हैं तो सातवां रिकॉर्ड है most tackle points in a season and ये रिकॉर्ड नितेश कुमार के पास है। 100 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया एक pro kabaddi के सीजन में एंड ये कारनामा इन्होंने pkl सीजन सिक्स में दिखाया था। 25 matches, 100 tackle points and 8 hi fi, इनका आप कह सकते हो कि पीक सीजन था एंड ये रिकॉर्ड ऑलमोस्ट ब्रोकन हो चुका था पिछले सीजन सादलू के द्वारा। 99 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था एंड आप कह सकते हो कि टच कर दिया रिकॉर्ड लेकिन टूटा नहीं है, तो ये रिकॉर्ड तोड़ पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। तो अभी चार सीजन हो चुके हैं सीजन छह के बाद एंड अभी तक ये रिकॉर्ड टूटा नहीं है, टच हो चुका है लेकिन ये तोड़ पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा। अब बढ़ते हैं रैंक नंबर सिक्स की तरफ। तो अगला रिकॉर्ड है most super tackles in a single game by a defender. एक मुकाबले में एक डिफेंडर कितना सुपर टैकल कर सकता है। वैसे तो ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज नहीं मिलता है सुपर टैकल का। सुपर टैकल यानी कि कोर्ट पे आपके टीम में तीन या फिर उससे कम डिफेंडर होना चाहिए, तो कितना हो सकता है, दो तीन। मोहम्मद रेजा सादलू ने सीजन नाइन में आठ सुपर टैकल एक मुकाबले में स्कोर किया था, या फिर आप कह सकते हो कि टैकल किया था एंड ये कारनामा इन्होंने दबंग दिल्ली के अगेंस्ट किया। आठ सुपर टैकल एंड ये रिकॉर्ड तोड़ पाना आप कह सकते हो कि नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होगा एंड कोई ऐसा डिफेंडर इनकी तरह मिला तो ये रिकॉर्ड टूट सकता है। अभी आप कह सकते हो कि रिकॉर्ड इतना अमेजिंग है। जो रैंक नंबर टू पे है ये लिस्ट की बात की जाए तो धर्मराज चलराथन है, उन्होंने एक मुकाबले में चार सुपर टैकल स्कोर किया था। नंबर तीन पे जीवा कुमार, उन्होंने भी एक मुकाबले में मैक्सिमम चार सुपर टैकल स्कोर किया। तो नंबर दो एंड नंबर तीन के बीच में गैप आप देख सकते हो, आठ सुपर टैकल अटेम्प्ट एंड सभी सक्सेसफुल हुआ था एंड एक लोबी से शायद से आउट हो गए थे, नहीं तो नौ सुपर टैकल हो सकता था। तो ये रिकॉर्ड आप कह सकते हो कि एक तरह से काफी ज्यादा यूनिक है एंड ये तोड़ पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा किसी भी डिफेंडर के लिए। इसी के साथ हम बढ़ चुके हैं टॉप फाइव की तरफ। नंबर पांच की बात की जाए तो नंबर पांच है most tackle points in a single match. आप कह सकते हो कि मुकाबले में कितना ज्यादा टैकल पॉइंट्स कोई स्कोर कर सकता है। तो ये रिकॉर्ड भी मोहम्मद रेजा सादलू के पास है। मोहम्मद रेजा सादलू ने 16 टैकल पॉइंट्स एक मुकाबले में स्कोर किए थे एंड ये वही मुकाबला है जो मैंने आपको पहले बताया दबंग दिल्ली के अगेंस्ट pro kabaddi season नाइन में एंड जो आठ सुपर टैकल स्कोर किया था उसी के बदौलत 16 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया एंड ये रिकॉर्ड अभी तक टूटा नहीं है सीजन 10 में। एंड नंबर दो की बात की जाए तो सीजन 10 में शुभम शिंदे ने 11 टैकल पॉइंट स्कोर किया था, करीब पहुंच चुके थे। नंबर तीन पे मंजीत चिल्लर 11 टैकल पॉइंट्स है, चार एंड पांच सुरेंद्र नारा नीरज कुमार 11 11 टैकल पॉइंट्स तक ही पहुंच पाए हैं। तो सादलू के अलावा मैक्सिमम 11 टैकल पॉइंट्स तक कोई डिफेंडर पहुंच पाया है एंड ये रिकॉर्ड तोड़ पाना बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट होने वाला है। उस टाइप का आपको परफॉर्मेंस देना होगा, तभी आप इस रिकॉर्ड को टच कर पाओगे या फिर तोड़ पाओगे। चौथे रैंक की बात करते हैं तो चौथे रैंक पे मैंने रखा है most raid points in a single season. आप कह सकते हो कि एक सीजन में सबसे ज्यादा रेड पॉइंट किस रेडर ने स्कोर किया, तो ये रिकॉर्ड है प्रदीप नरवाल के पास। एंड सबसे ज्यादा रेड पॉइंट्स के साथ ही काफी ज्यादा रेड पॉइंट्स इन्होंने एक सीजन में स्कोर किया था, 369 रेड पॉइंट्स, वो भी pro kabaddi सीजन 5 में। 26 गेम इन्होंने खेला था, 369 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया, साथ ही में 19 सुपर 10। आप कह सकते हो कि प्रदीप नरवाल का ये पीक सीजन था, ट्रॉफी भी जीता पटना पायरेट्स की टीम ने, उस सीजन के टॉप रेडर थे, उस सीजन के एमवीपी थे। तो प्रदीप नरवाल ने काफी ज्यादा रिकॉर्ड उस सीजन में तोड़े। एक और रिकॉर्ड टूटा है इस सीजन में, वो आपको आगे जानने को मिलेगा। तो आप कह सकते हो कि ये रिकॉर्ड तोड़ पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा। एंड पवन सहरावत पहुंच चुके थे लगभग सीजन 7 की बात की जाए तो 346 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था। एंड आप कह सकते हो कि नंबर 2 एंड नंबर 1 के बीच में 23 रेड पॉइंट्स का गैप है, तो ये रिकॉर्ड तोड़ पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। अब देखते हैं कौन सा रेडर इस रिकॉर्ड को तोड़ पाता है। बढ़ते हैं टॉप 3 की तरफ। तो रैंक नंबर 3 पे मैंने रखा है most consecutive super tens by raider in Pro Kabaddi league. ये रिकॉर्ड आपको पता है कि किसके पास होगा, वो है नवीन कुमार। एंड लगातार कितने मैचेस में एक रेडर सुपर 10 लगा सकता है, वो भी pkl में 10 मैच, 15 मैच, 28 मैचेस में नवीन कुमार ने back to back super 10 score किया। ये शुरुआत कहां से हुआ? pro kabaddi सीजन 7 का गेम नंबर 14 था। दबंग दिल्ली की टीम अपना दूसरा मुकाबला सीजन 7 का खेल रही थी एंड ये मुकाबला 28 जुलाई 2019 को खेला गया। एंड जो नवीन कुमार का जो स्ट्रीक था वो एंड नहीं, मतलब कि आखिरी 28वां सुपर 10 इन्होंने pro kabaddi सीजन 8 में लगाया था, गेम नंबर 40 जो कि दबंग दिल्ली एंड यूपी योद्धास के बीच में खेला गया था। एंड ये मैच 8 जनवरी 2022 को हुआ। तो आप कह सकते हो कि 2019 से 2022 के बीच में जितने भी मैचेस खेले नवीन कुमार, सभी मैचेस में सुपर 10 स्कोर किया। दो डिफरेंट सीजन्स थे एंड दो सीजन के बीच में गैप भी होता है एंड आप सुपर 10 स्कोर करो। एंड ऐसा नहीं है कि आपने 10 पॉइंट स्कोर किया, किसी किसी मैच में 18, किसी किसी मैच में 20 तक भी पहुंचे। तो नवीन कुमार कंसिस्टेंट रहे एंड जिस तरीके से परफॉर्मेंस दिखाया बिल्कुल आप कह सकते हो कि तारीफ वाला था। एंड ये रिकॉर्ड भी एक तरह से काफी यूनिक है एंड इसे तोड़ पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो सकता है। नवीन कुमार के लिए भी इम्पॉसिबल होगा। 29 मैचेस में सुपर 10 आपको स्कोर करना होगा अगर आपको रिकॉर्ड तोड़ना है तो। तो ये रिकॉर्ड तोड़ने के लिए आपको एक से ज्यादा सीजन का समय लगेगा। अब मेरे टॉप 2 Unbreakable Records के बारे में जाने इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अभी क्रिकेट का एक्शन चल रहा है इंडिया वर्सेस श्रीलंका का, जो टी ट्वेंटी आई सीरीज है, फिर ओडीआई सीरीज भी खेला जाएगा। 27 जुलाई से ये दौरा स्टार्ट होगा। सभी मैचेस के प्रेडिक्शन आपको CricketGully Fantasy Channel पे देखने को मिल जाएंगे।
इस Telegram चैनल पे आपको फ्री में फैंटेसी टीम्स, फ्री में मैचेस के प्रेडिक्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपने चेकआउट नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे देने वाला हूँ, फटाफट जाके आप चेकआउट कर सकते हो, या फिर Telegram पे जाके at the rate cricket gully fantasy search करके भी आप CricketGully Fantasy Channel को बिल्कुल फ्री में ज्वाइन कर सकते हो। अब बढ़ते हैं रैंक नंबर टू की तरफ। तो रैंक नंबर टू पे रिकॉर्ड है most raid points in a single game and ये रिकॉर्ड पवन कुमार सहरावत के पास है। उनचालीस रेड पॉइंट्स इन्होंने एक मुकाबले में स्कोर किया एंड किसी भी रेडर के द्वारा सबसे ज्यादा रेड पॉइंट स्कोर करने वाले पवन सहरावत ही है हरियाणा स्टीलर्स के अगेंस्ट pro kabaddi season सेवन में इन्होंने इतना काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाया। एंड मैं आपको एक चीज बता दूं, उस मुकाबले में फाइनल फुल टाइम स्कोर की बात की जाए तो हरियाणा स्टीलर्स का 36 था, बेंगलुरु बुल्स का 59 था। तो हरियाणा स्टीलर्स से ज़्यादा ही रेड पॉइंट्स यहाँ पे पवन सहरावत ने उस मुकाबले में स्कोर किया था एंड बेंगलुरु बुल्स के लगभग 66 परसेंट जो स्कोर था वो पवन सहरावत ही ने स्कोर किया। वो मुकाबले की और डिटेल्स में ब्रेकडाउन किया जाए तो पवन सहरावत ने टोटल 38 रेड्स किए थे, जिसमें सक्सेसफुल 36 रेड्स थे, एक अनसक्सेसफुल एंड एक एम्प्टी रेड्स था। एंड देखा जाए तो टच रेड पॉइंट्स इनका 34 था एंड पांच रेड पॉइंट्स बोनस पॉइंट से निकल के आया। तो उनचालीस रेड पॉइंट्स का रिकॉर्ड तोड़ पाना मुझे लगता है कि बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट होगा। आप कह सकते हो कि एज अ टीम ही 40 पॉइंट्स आप नहीं पहुंच सकते हो, एज अ प्लेयर क्या आप पहुंच सकते हो, उसके लिए आपको अलग ही तरीके का परफॉर्मेंस देना होगा एंड हर एक रेड आपको ही करना होगा। एंड इससे पहले रिकॉर्ड प्रदीप नरवाल के पास था, चौंतीस रेड पॉइंट्स इन्होंने pro kabaddi सीजन पांच में स्कोर किया था एलिमिनेटर दो के मुकाबले में, वो भी हरियाणा स्टीलर्स के अगेंस्ट। एंड इस मुकाबले में एक और रिकॉर्ड बना था जो मैं आपको नंबर एक रैंक पे बताने वाला हूं। एंड मैं आपको बता दूं प्रदीप नरवाल चौंतीस रेड पॉइंट्स दो बार पहुंच चुके हैं, एक एलिमिनेटर दो के मुकाबले में पहुंचा था एंड इसके बाद पटना पायरेट्स का आखिरी मुकाबला बंगाल वॉरियर्स के अगेंस्ट हुआ था एंड उस मुकाबले में भी 34 रेड पॉइंट्स प्रदीप नरवाल ने स्कोर किया था एंड ये मुकाबला प्रदीप नरवाल के लिए आखिरी मुकाबला था पटना पायरेट्स के जर्सी में। तो 34 रेड पॉइंट्स तक दो बार पहुंच चुके हैं एंड जो रिकॉर्ड है वो यहाँ पे पवन सहरावत के पास है उनचालीस रेड पॉइंट्स। एंड एक मैं आपको फन फैक्ट बता देना चाहता हूँ, जब ये रिकॉर्ड टूटा था उस समय प्रदीप नरवाल उसी स्टेडियम में प्रेजेंट थे एंड उनके सामने ही उनका रिकॉर्ड टूटा गया। तो ये काफी आप कह सकते हो कि ग्रेट मोमेंट था दोनों ही प्लेयर्स के लिए। अब हम बढ़ चुके हैं नंबर एक की तरफ। रैंक नंबर वन पे मैंने कौन से रिकॉर्ड को रखा है, मोस्ट ऑफ द जान ही चुके होंगे कि वो कौन सा रिकॉर्ड है। एक रेड में सबसे ज्यादा रेड पॉइंट्स किस खिलाड़ी ने लिया है, ये रिकॉर्ड प्रदीप नरवाल के पास है। प्रदीप नरवाल ने एक रेड में आठ रेड पॉइंट स्कोर किया था, छह खिलाड़ी को इन्होंने सिंगल रेड में आउट कर दिया। ये मुकाबला एलिमिनेटर दो का था pro kabaddi सीजन फाइव का, हरियाणा स्टीलर्स के अगेंस्ट। एंड इस मुकाबले में प्रदीप नरवाल ने छह खिलाड़ी को एक ही रेड में आउट कर दिया। एंड ये आप कह सकते हो कि ये रिकॉर्ड तोड़ पाना लगभग नामुमकिन है। टेक्निकली पॉसिबल है, कैसे हो सकता है, आपको नो रेड पॉइंट्स कैसे मिलेगा। सबसे पहले आपको सातों ही खिलाड़ी को आउट करना होगा, जिससे आपको सेवन पॉइंट्स प्लस दो ऑल आउट का मिल जाएगा नौ पॉइंट्स। एंड अगर आप बोनस पॉइंट लिए होगे तो आपको 10 पॉइंट्स एक रेड में मिल सकता है, मतलब कि एक रेड में मैक्सिमम एक खिलाड़ी 10 पॉइंट्स तक स्कोर कर सकता है। And Pradeep Narwal already 8 raid point score कर चुके हैं, वो भी pro kabaddi सीजन 5 में। अब जैसे कि मैंने इंट्रो में कहा था कि एक खिलाड़ी ऑलरेडी इसको टच कर चुका है, वो है मोइन नबी बख्श। मोइन नबी बख्श सीजन 8 में ये कर चुके हैं, लेकिन ये रिकॉर्ड टूटा नहीं है या फिर आप कह सकते हो कि ये रिकॉर्ड को इक्वलाइज नहीं किया है। ये मुकाबला था Bengal Warriors versus Bengaluru Bulls के बीच में। नबी बख्श करने गए रेड एंड सबसे पहले ही लॉबी पे चले गए एंड जितने भी बाकी के डिफेंडर्स थे वो लॉबी में एंटर कर गए, तो जितने भी डिफेंडर्स थे वो सेल्फ आउट हो गए। एंड इसी के बाद रिव्यू होने के बाद बहुत सारा यहाँ पे कंट्रोवर्सी हुआ, प्लेयर्स बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट कर रहे थे अंपायर्स के साथ। तो ये फाइनल डिसीजन हुआ कि बोनस प्लस सेवन पॉइंट्स दिया जाएगा बंगाल वॉरियर्स को, तो एक रेड में आठ पॉइंट्स यहाँ पे मिल गया नबी बख्श को, लेकिन जो पॉइंट्स है वो नबी बख्श के खाते में नहीं गया, टेक्निकल पॉइंट्स गया एंड एक पॉइंट ही नबी बख्श को मिला। तो आप कह सकते हो कि अंपायर सिर्फ दो ही बार ऐसा मोमेंट हुआ कि आठ पॉइंट्स दिया, एक प्रदीप नरवाल के समय एंड एक नबी बख्श के समय, जिसमें लॉबी रूल का काफी ज्यादा महत्व था। एंड ये जो इंसिडेंट था वो pro kabaddi सीजन आठ में हुआ। तो कह सकते हो कि प्रदीप नरवाल का ये रिकॉर्ड अभी भी मेंटेन है, एक रेड में सबसे ज्यादा रेड पॉइंट्स प्रदीप नरवाल ने स्कोर किया है, वो है आठ रेड पॉइंट्स एंड ये रिकॉर्ड तोड़ पाना इम्पॉसिबल है मेरे अकॉर्डिंग, जिसको मैंने नंबर एक पे रखा है। तो ये थे top ten unbreakable records in Pro Kabaddi League till season ten and कौन सा रिकॉर्ड आपका फेवरेट है एंड आप टॉप थ्री कौन से रिकॉर्ड्स को रखना चाहोगे, सबके अलग अलग थॉट्स होने वाले, तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा। एंड अभी और ऐसे काफी Unbreakable Records मेरे पास पड़े हुए एंड अगर आपको इस पे एक और वीडियो चाहिए तो पार्ट टू भी मैं ला सकता हूँ, जिसमें इस रिकॉर्ड के अलावा बाकी टॉप टेन में बात करने वाला। अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एंड अभी फिलहाल के लिए pro kabaddi season 11 का ऑक्शन कब होने वाला है ये आपको नहीं पता तो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो एंड राइट साइड पे चैनल का लेटेस्ट वीडियो शो हो रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो। मिलते हैं उसे वीडियोस में। Thanks for watching.